वेलकम टो माई चैनल और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अनपर्ड एंड अनेजुकेटिब लोगों का भी पास्पोर्ट बन जाएगा और बहुत सारे आपने कमेंट्स लोगों का सुना होगा और देखिए कि अगर हम पढ़े लिखे नहीं है और अगर हम अनेजुकेटेट हैं तो क्या हमारा पास्पोर्ट बन जाएगा तो यह आपकी जो भी डाउट है आज की वीडियो में क्लियर हो जाएगा 100% गारेंटी देता हूं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखो और इस वीडियो में आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम अगर आपके कोई भी डाउट नहीं सौल्ग हो पाती है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे इस्टाग्राम का लिंक भी आपको मिल जाएगा तो चलिए बात करते हैं कि अनेजुकेटेड लोगों का पासपोर्ट बन पाएगा या नहीं ऐसा तो चनरली आपको पता होगा अगर हम हाई स्कूल से जादा पड़े लिखे हैं अगर एजुकेटेड हैं तुम अपना पासपोर्ट नहीं बना पाओगे तो यह भाई तो बुरा लगता है ना तो मैं बता रहा हूँ आपको भाई जरूरी नहीं अगर आप अनेजुकेटेड हो तब भी आपका पासपोर्ट बन जागा टेंसर लेने की कोई बात नहीं है तो सबसे फर्स पॉइंट यह है कि अब हम बात करते हैं भई पासपोर्ट के बाद में तो पासपोर्ट दो कैटेगरी का बनता है एक ECR कैटेगरी का और एक ECNR कैटेगरी का तो ECNR कैटेगरी का पासपोर्ट उनका बनता है और तरफ आता है ECR category, तो ECR category का मतलब होता है Immigration Check Required, तो भाई अगर आप 10 भी पास नहीं हो, अगर थोड़ा भी पड़े लिखे नहीं हो, तो भी आपका passport बन जाएगा, हो भी ECR category में, Immigration Check Required की category में आपका passport बन जाएगा, जरूरी नहीं है कि आप 10 भी पास भी पास भी पास ह साइन करना आना चाहिए पस इतना तो जरूरी है अगर साइन करना आता है तो आपका passport बन जाएगा, कोई भी टेंसन लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है, कैसे बनेगा वह बात करते हैं, जैसे कि आपको, जब हम हाई स्कूल का माक्षीत लगाते हैं, जो लोग लगाते ह आधार काड, पोटराइडियो, पैन काड अपका हो गया जो भी इस तरीके का डाकुमेंट होता है, एड्रेस पूप में तो आधार काड भी चल जाता है, तो आपकी सारी डाकुमेंट में आपका नाम और आपकी एज, डी ओबी, डेट अब बर्द सब सिमिलर होना चाहिए, अगर सारी चीजे मैच खाती है, तो आप अप्लाई कर दीजे पास्पोर्ट बनवाने के लिए, और आपका पास्पोर्ट बन जाएगा, कोई दिक्कत यह बस सारे डाकुमेंट आपके सब सही होने चाहिए, अब हम बात करते हैं कि अगर आप अगर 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 तो आप फॉरेन या तो घूमने के लिए जा सकते हो, या फिर आप किसी मेडिकल चेकपमेंट के लिए, मेडिकल ट्रेटमेंट के लिए, या फिर इस तरीके की कामों के लिए आप जा सकते हैं, घूमने की परपत से भी जा सकते हैं, किसी भी फॉरेन कंट्री में आप जा सक पर सब का passport बन जाता था चाहिए पड़ी लिखे हो या फिर नापड़ी लिखे हो इस तरीके का कुछ बहुत ही नीचे वाला काम कराते थी और यहां से जो लोग जाते थे बाई काफी अची फेमिली से जाते, छो इत्का मुह इन सब काम करकर जाती हैं, कभीवी है तो घज उत्समय कंग कहते हैं, म Vouald के दौन की दू हो वहां के बात किया कि आप यह बताए कि हमारे आजस से जो लोग जाते हैं अप उस नीचे का काम नहीं करवा सकते हैं हमारी गवर्मेंट ने बोला तो वहां की गवर्मेंट ने ऐसा बोला कि हम ये कंडिशन तभी आपका मानेंगे जब कम से कम तो दस्वी पास या दस्वी से उपर हाई लेवल तक जिसने एजुकेशन अपना कम्प्लीट किया वो लोग अगर हमारे हां काम करने आ उसके बाद से जो अन एजुकेटेब लोग है इनकी लिश्ट हटा दी गई इसके बाद से वो लोग नहीं काम करने जाते थे तो तब से उसके बाद से वो अच्छे लेवल पर काम भी करते थे तो अभी अच्छे लेवल पर फिर उनको काम मिलना सुरू हो गया मतलब कि जैसे पहले करवाते थे लो गूच टाइप करने इसलिए पासपोर्ट को दो कैटेगरी में बाग दिया गया एक ECR कैटेगरी में एक ECNR तो अगर आपको कोई बोलता है तू तो तो तेरा पासपूर्ट तो बन बे नहीं करेगा तो भाई आप ऐसा बिल्कुल भी ना सूचिएगा क्योंकि आपका भी पासपूर्ट बन जाएगा भली आप पढ़ी लिखे नहीं है कोई दिकतनी आप किसी भी कंट्री में जाकर कि आपको जाना है तो आप किसी भी कंट्री में जा सकते हो आपको कोई टेंशन बिल्कुल भी नहीं ले रहा है तो यह कमेंट आप लोगो का यहाँ था जैसर मैंने आप लिख के रखा हुआ है कि सर आप यह बताओ कि अगर हम अनपड है तो हमारा पासपूर्ट बन पाएगा तो आपके प्रॉब्लम का सॉलुशन मिल गया होगा उम्मेद है कि आपको यह वीडियो पूरा समझ भी आगी होगी कि मैंने क्या बताया और आपको सारी चीजे समझ भी आगी होगी मैं मैंडर तो नहीं कि आप पड़े लिखे हो तभी आपका पासपोर्ट बनेगा आपका पासपोर्ट नहीं बन पाएगा तो पढ़ा लिखा नहीं है उनके साथ भी शेयर करो ताकि उनको पता चल सके इसके बारे में कि उनका भी पासपोर्ट बन सकता है इस यार के टगरी में तो डोन्ट वरी बी रिलैक्स और टेंसें बिलकुल ना लो और घर से सेफ रहो भाई घर से मास्क लगा के बहार निकलो कीप सेफ और गूम सकता आप से कहीं भी गूम भाई मस्क पासपोर्ट बन वालो ताकि सब बिन्दास है और अभी भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम ह तो आप कमेंट बॉक्स में जाए कमेंट करके पूछ रखते हैं मैं उसके ओपर भी अगर वीडियो मुझे लगा कमेंट एकदब जिन्यून है और उसके ओपर मुझे वीडियो बनाना चाहिए तो मैं उसके ओपर भी एक डेलिकेटिड वीडियो ज़रूर बनाऊंगा तो जले बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में